पॉप्लोर एक्ट्रेस और बिग बॉस सीजन 4 की विनर रह चुकी गोहर खान हाल ही में बिग बॉस सीजन 14 के घर से दो हपतों का समय बिता कर वापस अपने घर लोट आई है बिग बॉस सीजन 14 के घर में गोहर खान ने जिस तरह से बिग बॉस के टास्क के दोरान स्टैंड लिया और बेबागी से अपनी बात रखी उसके लिए गोहर की जमकर तारीफ हो रही है वहीं इन सब के अलामा गोहर खान के निजी लाइफ की बाते इन दुनों सूर्खियों में है जी हाँ इन दुनों गोहर और उनके कधित बॉइफेंड जैद दरबार के शादी की खबरें सूर्खियां बना रही है हाली में खबरे आई कि जैद और गोहर अगले महीने यानी नवंबर में शादी के बंधन में बनने वाले हैं हलाकि खुद गोहर खान ने इस खबर को और यूमर बताया और इसे सिर्यस से खारिस कर दिया वहीन सब क्यालावा गोहर खान ने अपने सोशल हैंडल पर बेहदी रोमांटिक अंदाज में अपने बॉइफेंड जैद को किया है बड़े विश गोहर खान ने अपने सोशल हैंडल पर जैद के साथ अपने पिक्स को शेर करते वे उन्हें जन दिन की बढ़ाई दी है जैद और गोहर अपने इस पिक्स में वाइट ड्रेस में ट्विनिंग करते नजर आ रहे हैं वहीं बैग्राउंड गुबारे भी सेम कलर में नजर आ रहे हैं गोहर खान ने अपने सोशल हैंडल पर इस पिक्स को शेर करते वे लिखा जैद दरबार आप एक दुआ के जैसे हो मैं कामना करता हूँ कि आपके जीवन में खुशियां सफलता अच्छे स्वास्त और शोहरत की भरमार हो आमीन आने वाला साल आपके लिए बेहतरिन हो आप बहुत ही अच्छे और होट हो मेरे मुस्कुराने की वज़ब ही आप ही हो मैं दिल से आपके लिए दुआ मांगती हूँ वेल आपको बता दे कि जैसे दरबार बॉलिवट के जाने माने मुजिक डिरेक्टर स्माइल दरबार के बेटे हैं और हाले में स्माइल दरबार ने एक न्यूस पोर्टल से बात करते हुए अपने इंटेविव में साफ किया था कि दोनों की जब मर्जी होगी तो शादी कर दी जाएगी वैसे खबरे तो छंचं करा रही है कि जैद और गोहर नवंबर महिने में अपना निकाह करने का प्लान बना रहे हैं हलांकि गोहर ने शादी की खबर पर रियक करते हुए इसे रियूमर ही बताया है